एवरीवन, आज की वीडियो में हम क्लास सेवेंथ की आपकी गणित की वर्कशीट नंबर सिक्स सॉल्व कर रहे हैं बच्चों, जिसकी डेट है twenty second April two thousand twenty one. आज की वर्कशीट में बच्चों हम रेखाएँ तथा कोण को देखेंगे, ठीक है। सबसे फर्स्ट जो पॉइंट दिया गया है, आप साथ के साथ समझ समझते जाना बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है, तभी आप इसके क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। जैसे फर्स्ट है बिंदु, ठीक है। तो बिंदु क्या होता है? जिसका कोई माप नहीं होता, सिर्फ स्थिति होती है। जैसे यहाँ पर रख दिया आपने, ठीक है, तो ये क्या हो गया, ए इसका नाम दे दिया, तो ये हो गई हमारे बिंदु। फिर नेक्स्ट होता है रेखा, निश्चित माप। जो रेखा होता है उसका कोई निश्चित माप नहीं होता है। जैसे एक बिंदु आपने यहाँ से ले लिया, एक बिंदु यहाँ से ले लिया, ठीक है, और यहाँ पर भी एक एरो लगा दिया हमने और एक एरो हमने यहाँ पर लगा दिया। तो अब क्या है, इस रेखा को हम इधर से भी आगे बढ़ा सकते हैं, इधर से भी आगे बढ़ा सकते हैं। तो इसे हम स्केल की मदद से नाप नहीं सकते क्योंकि ये कितनी भी बड़ी और कितनी भी छोटी हो सकती है। बिंदुओं का समूह जिसे दोनों दशाओं में बढ़ाया जा सकता है, ठीक है, ये बिंदुओं का वो समूह होता है बच्चों, ये देखिए, ये बिंदुओं का वह समूह होता है जिसे हम दोनों ही तरफ से बढ़ा सकते हैं, इधर से भी बढ़ा सकते हैं और इधर से भी बढ़ा सकते हैं। एक का नाम मान लीजिए रख दिया एक्स, एक का नाम रख दिया वाई। अब इसको कैसे मतलब दर्शाया जाता है, तो दो बड़े अक्षरों या एक छोटे अक्षर से इसे दिखाया जाता है। जैसे एक्स वाई को आप कैसे दिखा सकते हो, ऐसे एक्स वाई है और इसके ऊपर आप एक ऐसा एरो लगा दोगे, ये इस तरह से तीर जैसा लगा दोगे, ठीक है। या फिर एक छोटे अक्षर से मान लीजिए इसका नेम रख दिया हमने एम, तो सिर्फ इस तरह से भी आप इसको दर्शा सकते हो। ओके, आपको ध्यान रखना है कि जो रेखा है, रेखा को आपको कैसे दर्शाना है, रेखा को आपको ऐसे दर्शाना है, ठीक है। नीचे मान लीजिए ए बी लिखा है या एक्स वाई लिखा है, जो भी आपकी रेखा हो। फिर नेक्स्ट है रेखाखंड। रेखा में और रेखाखंड में अंतर समझना बहुत ज़रूरी है बच्चों। रेखाखंड क्या होता है, किसी रेखा का एक टुकड़ा जिसके दो अंत बिंदु हो। तो एक रेखाखंड जो होती है बच्चों, इसके दो अंत बिंदु होते हैं, यानी अब इसे ए और बी को, ठीक है ना, ए की साइड से इसे आगे बढ़ाया जा सकता है, ना बी की साइड से आगे बढ़ाया जा सकता है, ये बिल्कुल इसके अंत बिंदु होते हैं। और इसे अंग्रेजी में कैसे, मतलब अंग्रेजी के अक्षरों ए बी से मान लो आपको दर्शाना है, तो एक पॉइंट आप यहाँ लगाओगे और एक पॉइंट यहाँ लगाओगे, ठीक है, इस तरह से, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ना ए और बी, और यहाँ पे आप ऊपर छोटा सा रेखा सा बना दोगे, एक बिंदु यहाँ एक बिंदु यहाँ। तो इसे हम अपने स्केल की मदद से नाप सकते हैं कि ये दो सेंटीमीटर है, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर है, कितना है। ओके, तो रेखा को कैसे कैसे हमने दर्शाया था बच्चों, ए बी और इसके ऊपर दो तीर लगा दिए थे। और रेखाखंड को आप कैसे दर्शाओगे, ए बी और इसके दोनों साइड यानी दोनों सिरों के ऊपर आप इस तरह से बिंदु लगा दोगे, ठीक है। अब अगला देखते हैं किरण। किरण क्या होती है, किरण रेखा का वह हिस्सा जिसका एक अंत बिंदु होता है, अन्य बिंदु को अपरिमित रूप से बढ़ाते हैं। तो हमारा किरण क्या होता है बच्चों, इसका एक अंत बिंदु होता है, एक जो होता है अंत बिंदु, यानी ये मान लीजिए इसका नाम दे दिया ओ, तो अब ओ से तो इसको नहीं बढ़ाया जा सकता, लेकिन पी की तरफ से, जो पी वाला हमारा साइड है ना, इसकी तरफ से इसको बढ़ाया जा सकता है। तो किरण हमारी कौन सी होती है, जिसका एक जो बिंदु होता है वो अंत बिंदु होता है और दूसरे साइड से हम इसको अपरिमित रूप से बढ़ा सकते हैं। और इसको कैसे लिखा जाएगा, ओ पी के ऊपर आप इस तरह से इसको दर्शाओगे, ठीक है। ये हमारी रेखा हो गई, यहाँ पर हमारा एक बिंदु हो गया और इधर से हमारी ये किरण टाइप की, यानी ये तीर जैसा हम बना देते हैं। तो इस तरह से हम किरण को दर्शाते हैं। ओके बच्चों, फिर नेक्स्ट है आपका कोण। कोण कैसा होता है बच्चों, उससे पहले क्वेश्चन दिया गया है, एक बिंदु से कितनी किरण गुजर सकती है। तो एक बिंदु से बहुत सारी किरणें गुजर सकती है, तो इस तरह से देखो कितनी सारी किरणें हो गई, बहुत सारी किरणें जा सकती हैं। तो हम लिख देंगे इसमें अनगिनत, इसमें लिख देंगे अनगिनत ऐसे, ठीक है, आप लिख देना अनगिनत। नेक्स्ट है कोण। एक कोण दो किरणों के मिलने से बनता है। उपनिष्ठ बिंदु और शीर्ष बिंदु कहलाता है। कोण और जो कोण होते हैं उसको डिग्री में नापा जाता है। कोण क्या होता है बच्चों, जैसे एक बिंदु है, ठीक है, यहाँ पर ये एक बिंदु है और यहाँ से दो आपके किरण निकल रहे होते हैं, एक किधर किस भी साइड जा सकता है ये इस तरह से, ठीक है, दो किरण निकल रहे होते हैं, एक बिंदु होता है। और ये जो बिंदु होता है इसको हम उभिनिष्ठ बिंदु भी कहते हैं इसको, ठीक है, जहाँ से इसकी शुरुआत हो रही है। मान लीजिए इसका नाम रख दिया ओ, इसका नाम रख दिया पी, इसका नाम रख दिया क्यू, ठीक है। तो ये ओ पॉइंट जो है बच्चों, इसे हम उभिनिष्ठ बिंदु भी कहते हैं। कोणों को हम डिग्री में मापते हैं, जो डी होता है ना हमारे पास, उसकी हेल्प से मापते हैं कि ये तीस डिग्री है, पैंतीस डिग्री है, कितना डिग्री है। और इसका नाम हम कैसे रखेंगे, इसका नाम हम रख सकते हैं पी ओ क्यू नाम रख सकते हैं, इसका नाम आप ओ, ठीक है, क्यू ओ पी भी रख सकते हो। इसके अलावा आप इसका नाम एंगल ओ भी रख सकते हो, इस तरह से, ठीक है। जैसे एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए ए बी सी है, इसका नाम है ए, इसका नाम है बी, इसका नाम है सी, ठीक है। तो आप इसका नाम रख सकते हो ए बी सी, आप इसका नाम रख सकते हो सी बी ए, आप इसका नाम रख सकते हो सिर्फ बी ऐसे, एंगल बी, ठीक है। जो कोण होता है उसको हम ऐसे दर्शाते हैं इस तरह से। अब उसके बाद नेक्स्ट है, क्या एक सरल रेखा आ, मतलब कोण बना, एक, क्या एक सरल रेखा कोण हो सकती है? ये कौन लिखा है, बल्कि यहाँ पे कोण आएगा, ठीक है, हो सकती है। तो एक सरल रेखा कैसे कोण हो सकती है? नहीं हो सकती, तो आप लिखोगे यहाँ पे नहीं, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट है बच्चों, पूरक और संपूरक कोणों के बारे में बताया गया है कि जब दो कोणों के मापों का योग 90 डिग्री होता है, जब दो कोणों के मापों का योग 90 डिग्री होता है, जैसे मान लीजिए एक आपका जो कोण है वो 80 है, एक आपका जो कोण है वो 10 है, तो टोटल करेंगे तो कितना आ गया, 90 आ गया। तो इसे हम पूरक कोण कहेंगे। तो कि जब दो जो आपके कोण होते हैं अगर उनको जोड़ने पे 90 प्राप्त हो तो उसे हम पूरक कोण कहते हैं। इसी तरह मान लीजिए यहाँ पर 70 होता और यहाँ पे 20 होता, तो भी हम इसे क्या कहते हैं, पूरक कोण ही कहते हैं। या फिर इसके अलावा जैसे मान लीजिए कि आपका ये इससे कम भी होता है या कितना भी 60 होता और 30 होता तो भी हम इसको क्या कहते हैं, हम इसको पूरक कोण ही कहते हैं, ठीक, जिसका योग आपका 90 आता है। और संपूरक भी कुछ ऐसा ही होता है, बस इतना डिफरेंस होता है कि इसका जोड़ने पे हमारा 180 आना चाहिए। जैसे 110 है और 70 है, ठीक है, इन दोनों को जोड़ोगे तो आप क्या आएगा, आपका आएगा 180 डिग्री, ठीक। तो जहाँ पर जोड़ने पर 90 आए वो पूरक होता है, जहाँ पे जोड़ने पे आपका 180 आए वो संपूरक होता है, आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट है बच्चों, ये है आपका आसन कोण। आसन कोण हमारे कौन से होते हैं बच्चों, ऐसे जो एक दूसरे से सटे हुए होते हैं। जैसे ये देखिए, ठीक है, यहाँ पर एक लाइन और निकली हुई है, इसका नाम रख दिया आपने P, इसका नाम रख दिया Q या O रख दिया, इसका नाम रख दिया Q और इसका नाम रख दिया हमने R, इस तरह से, ठीक है। तो कोण POR, कोण नाम रख देते हैं POR, ठीक है। इसके अलावा इसका नाम हो सकता है एंगल ROQ, इस तरह से। ये आ, क्या है, ये हमारे आसन कोण के युग्म है। इसमें जो उभयनिष्ठ भुजा है बच्चों वो हमारी कौन सी है, OR जो है हमारी, देखिए OR ये वाली जो लाइन है ना जिसे मैं हाईलाइट कर रही हूँ, ये ये हमारी उभयनिष्ठ भुजा है। क्यों? क्योंकि इन दोनों पे ही ये कोण बन रहे हैं। इसके अलावा उभयनिष्ठ शीर्ष भी आपका यही हो जाएगा, जो O है ये हमारा उभयनिष्ठ शीर्ष हो जाएगा। और भुजा दो भुजा जो उभयनिष्ठ नहीं है वो कौन कौन सी है, OP और OQ, जो बिल्कुल की अलग है, ठीक है, ये बिल्कुल ही एक दूसरे के उभयनिष्ठ नहीं है। उसके बाद एक आता है लास्ट रेखिक युग्म क्या होता है, जिसे इंग्लिश में लीनियर पेयर भी कहते हैं। जो रेखिक युग्म होता है बच्चों वो किसी सीधी लाइन के ऊपर जो रेखा बनी हुई होती है, बिल्कुल सीधी लाइन के ऊपर, उसे जो इस तरह से कोई कोण बना हुआ होता है, जैसे मान लीजिए इसका नाम रख दिया आपने P, इसका नाम O और इसका नाम Q, तो ये जो कोण बन रहा है और ये जो कोण बन रहा है, ठीक है, एक सीधी लाइन के ऊपर बन रहा है, तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम रेखिक युग्म कहते हैं। तो एक रेखिक युग्म ऐसे आसन कोणों का युग्म है जिनकी जो भुजाएँ होती है वो विपरीत दिशा में होती है, ठीक है। जैसे इसकी भुजा देखिए इस साइड है और इसकी भुजा जो है ये इस साइड है, ये बिल्कुल उभयनिष्ठ से थोड़ा सा अलग होता है। इनकी भुजाएं एक साइड ही होती है, लेकिन जो रेखिक युग्म होते हैं इनकी भुजाएं बिल्कुल भी एक साइड नहीं होती है। उसके बाद आपके लिए क्वेश्चंस दिए गए हैं बच्चों, इसे सॉल्व कर लेते हैं। इसमें आपको पहचानना है कि ये कौन कौन से कोण हैं। तो सबसे पहले हम इनका नाम रख लेते हैं। जैसे आप इसका नाम रख दीजिए P, इसका नाम रख दीजिए O, इसका नाम रख दीजिए आर। उसी तरह यहाँ पर भी एक एंगल है तो आप इसका भी नाम रख दीजिए POR, ठीक है। और इसके नाम आप कैसे लिख सकते हो, आप लिख सकते हो POR लिख सकते हो, ठीक है। आप सिर्फ एंगल O लिख सकते हो, आप एंगल ROP भी लिख सकते हो। और ये हमारा कौन सा एंगल हो जाएगा, तो ये हमारा संपूरक कोण हो जाएगा। संपूरक कोण क्यों बच्चों, क्योंकि एक 130 है और एक हमारा कितना है, एक हमारा 50 है, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो गया, 180 हो गया। और मैंने बताया था ना 180 कौन सा होता है, संपूरक कोण होता है। फिर अगला है रेखिक युग्म, ये तो साफ साफ पता चल रहा है क्योंकि एक सीधी लाइन के ऊपर बना हुआ है।
नेक्स्ट है, ये आसन कोण हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो है हमारा, ये क्या है, ये हमारा उभयनिष्ठ है, तो इसीलिए ये आसन कोण हो जाएगा और ये भी हमारा आसन कोण हो जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित आकृतियों में क्या कोण एक और दो आसन कोण है, यहाँ पर पूछा गया है। ये ये और ये आसन कोण है, बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल भी आसन कोण नहीं है, तो हम लिखेंगे ये नहीं। अब उसके बाद थर्ड है, अपने आसपास की वस्तुओं में से कोणों के कुछ उदाहरण दीजिए। तो जैसे आप लिख सकते हो दरवाजे, कैंची, खिड़की, जो भी आपको अपने आसपास नज़र आए। जैसे कि आप लिख सकते हो वो जो कपड़े टांगने वाला होता है ना, हैंगर, वो भी हमारा कोण में ही आता है। ओके।